Hi students, how are you? I hope you're all fine. Welcome to online classes of Otec Bahadur Public School. Today we are doing first class maths months of the year. आपको पहले लेंड लोकेजी में करवाई हुए हैं months of the year. लेखिए, J-A-N-U-A-R-Y, January, F-E-B-R-U-A-R-Y, February. ये 1 से लेके 12 तक ये होते हैं हमारे months of year, जो हमने दिसंबर तक लाण करवा चुके हैं आपको. और कल मैंने इंको लर्ण करने के लिए दिया भी था. I hope आपने लर्ण किया भी होगा. इसकी जो activity है, वो देखिए, first है, blank is the second month. जैसे हमने कल days of week में रीड किया था, वैसा ही आज हम months of year में कर रहे हैं. Blank is the second month. अब second, second number, जो two number पे आता है. First है, second month. अब यह देखिए, second को two, क्या आया? February. Second number पे क्या आया? February. हमारा fill in the blacks जो होगा, first. वो होगा, February. F-P-B-R-U-A-R-Y, February. यह होगा हमारा second month. Next है हमारे पास, fourth month पुछे, हम count कर सकते है, fourth. यहनि हमारे counting से पता चल रहा है कि four number वाला. देखिए, one, two, three. हम इसको ordinal में ही count करेंगे. First, second, third, fourth. Fourth number के कौन से आया? April. तो हमारा second वाला जो फिला पाएगा, April. जो April है, वो हमारा fourth number का month, year है. March इसदा, अब हम से पुछा March. March कौन से number का है? पहले तो हमें number दिया था, ordinal number दिया था. हमने month बताना था. अब हमें number नहीं दिया हुआ. अब हमें month दिया हुआ है. और हमें ये बताना है कि ये कौन सा number है? March, first, second, third. अब ये देखे, third number का कौन सा आता है? March. तो March कौन से number वाला हो गया? Third. हमारा answer आजाएगा, T, H, I, E, R, D, third. Third number पे आता है हमारा March. Next आएगा हमारा, 12th month. 12th. हम counting लिख रहे हैं. ये देखे, इसके साथ हमारा 12th number का ये होगा. counting में देखे. तो क्या होता है? December. December is the 12th month of the year. December. इस तरह से हमें कोई भी मन्त पुछा जा सकता है. ये नहीं कि आपकी book से related ही पुछा जाए. आप से वैसे भी पुछा जा सकता है. 5th number का कौन सा होता है? आप बता सकते है, में. आप से ये पुछा जा सकते है, जून कौन से number वाला मन्त है? आप बोल सकते है, 6th. आपको सरफ ये पता होना चाहिए, ख्लो पता होना चाहिए, कि January से लेके December तक. आगे पिछे नहीं लिख सकते हैं हम इसको, फ्लो में लिखा जाएगा January, फिर February, फिर March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. इस तरह से लिखे लेके, उसके according हम से कुछ भी पूछा जा सकते हैं, अगर हम इसे number पूछा है, तो हम इसके number के according बता सकते हैं, मालो हम से पूछा 7th number का मन्त कौन सा है, तो हम ये कह सकते हैं, July is the 7th number month. अगर हम से ये पूछा है कि October कौन से number वाला मन्त है, तो हम ये कह सकते है, October is the 10th number of the month of the year. August, अगर हम से पूछा है, August, August जो है कौन से number का मन्त है, अगर हम ने एक लगाया है, इसका मतला एर्थ, एर्थ number का मन्त है, एर्थ number का मन्त है ये, August, और 11th number का मन्त आता है, हमारे पस नवंबर, अब हम से number नवंबर नहीं, number पूछा है, और हमें month of the year, इसका नाम दिया हम सबसे पहले ये देखेंगे, 11, 11th number पे आया, तो हम लिख सकते हैं, 11th number पे जो आया है, हमारे पास, November month आया है, इसी तरह से आप और भी कर सकते हैं, January कौन से number पे है, फॉस्ट में, या फिर 2nd number पे कौन सा आता है, February, 9th number पे कौन सा आता है, September, अगर आप से पुछा जाता ह है, कि 6th number का month कौन सा है, which month is on this 6th number, June, June is the 6th month of, 6th month in the month of the year, अब देखें, April, April is the 4th month, May is the 5th month, कुछ भी पुछा जाए, number पुछा जा रहा है, हम number बता सकते हैं, अगर हमसे month पुछा जा रहा है, तो month बता सकते हैं, I hope you all understand it, ओके, आज आपको इसी से related activity दी जाएगी, वो आप फिल करना, बाई बिटा